मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको मेरा हार्दिक प्रणाम। गुरुदेव Sadhu Vaswani जी की पुस्तकों में, उनकी लेखनी में बार बार ये शब्द आते हैं, Man's Eternal Destiny, Man's Eternal Destiny. एक अवसर पर उनसे पूछा गया कि आपके वचनों में ये शब्द बार बार दोहराए गए हैं, so tell us what is this destiny, the eternal destiny of man. और इस प्रश्न के उत्तर में गुरुदेव ने कहा, निर्वाण। It is the eternal destiny of every man. निर्वाण पद प्राप्त करना ही हर इंसान की Eternal Destiny है। हर इंसान को एक दिन इस निर्वाण पद की मंजिल पर अवश्य ही पहुंचना है, फिर चाहे इंसान कितना ही पापी और विकारों में क्यों न गिरा हो, चाहे वह पापों के दलदल में क्यों न फंसा हो, कितनी ही विस्मृति में रहा हो, sure as the sun rises in the east, जिस तरह यह निश्चित है कि सूरज पूरब से निकलता है, उसी प्रकार यह भी निश्चित है कि ऐसा अघोर पापी इंसान भी एक दिन निर्वाण पद की मंजिल को हासिल करेगा। यह जीवन एक सफर है और इस सफर की मंजिल है निर्वाण पद। Life is a journey. The goal of this journey is the sorrowless state. हम अलग-अलग रास्तों से यह सफर कर रहे हैं। कोई एक रास्ते से जाता है तो कोई दूसरे रास्ते से, पर हर इंसान सफर कर रहा है। यह अलग बात है कि कोई आगे निकल चुका है तो कोई धीरे-धीरे उसके पीछे-पीछे जा रहा है, पर हम में से हर एक यात्री पद निर्वाण की मंजिल पर एक न एक दिन अवश्य पहुंचेंगे। इस यात्रा की भिन्न भिन्न स्टेजेस को पार करते हुए जब हम पद निर्वाण की मंजिल पर जा पहुंचते हैं तो उस समय भगवान हमारे सामने दो बातें रखते हैं। भगवान कहते हैं, मेरे बच्चे, इस मंजिल पर पहुंचकर तुमने अपने जीवन का मकसद तो पूरा कर लिया है। अब तुम चाहो तो सदा के लिए इस आनंद के सरोवर में डुबकी लगाते रहो और आनंदमय जीवन व्यतीत करो, या फिर चाहो तो पृथ्वी पर लौट जाओ। पृथ्वी पर कई लोग भिन्न भिन्न प्रकार के दुखों से दुखी हैं। वे अपने दुख की पीड़ा में रो रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। अगर तुम चाहो तो जाकर उन दुखी लोगों की सेवा करो। और सच्ची सेवा यही है कि तुम जाकर उनका मार्गदर्शन करो, ताकि वे लोग भी इस राह पर चलकर एक दिन निर्वाण पद की मंजिल प्राप्त करें। जग के अंधेरे से बाहर निकलकर मंदे तू हरि भक्ति पे चलकर आत्मा से हरि का मिलन कर ले, सुबह शाम हरि स्मरण कर ले।
जग के अंधेरों से बाहर निकल कर ऐ बंदे तू हरि भक्ति पे चल कर। जग के अंधेरों से बाहर निकल कर ऐ बंदे तू हरि भक्ति पे चल कर। आत्मा से हरि का मिलन कर ले, आत्मा से हरि का मिलन कर ले रे। रोज थोड़ा थोड़ा प्रभु का भजन कर ले, रोज थोड़ा थोड़ा प्रभु का भजन कर ले। सुबह शाम हरि सुमिरन कर ले, मुक्ति का प्यारे तू जतन कर ले रे। रोज थोड़ा थोड़ा प्रभु का भजन कर ले, रोज थोड़ा थोड़ा प्रभु का भजन कर ले, रोज थोड़ा थोड़ा प्रभु का भजन कर ले।
मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, हम में से हर एक इंसान निर्वाण पद की मंजिल को पाना चाहता है। निर्वाण पद की मंजिल पर पहुंचने के लिए कुछ लोग लंबे रास्ते से चलते हैं तो कुछ लोग छोटे रास्ते से, पर हर यात्री की मंजिल एक ही है। फिर वह चाहे लंबे रास्ते से चले या छोटे रास्ते से, सभी को वहीं उसी एक मंजिल पर पहुंचना है। हर एक इंसान के लिए उम्मीद है। There is eternal hope for every one of us, howsoever lost in sin we may be.
चाहे कोई कितना पापी महापापी क्यों ना हो, उसके लिए भी उम्मीद है, वह भी इस निर्वाण पद को प्राप्त कर सकता है। गुरुदेव कहते थे, कर ध्यान पाओ पद निर्वाण। हम में से एक एक को निर्वाण पद की मंजिल प्राप्त करनी है और उस मंजिल को पाने के लिए तुम्हें ध्यान की राह पर चलना होगा। अब तक तुम सच्चे ध्यान से दूर रहे हो। यह सच है कि हम में से हर एक इंसान किसी ना किसी ध्यान में जरूर रहता है, फिर वह ध्यान धन संपत्ति इकट्ठी करने का हो या फिर माता का ध्यान अपने पुत्र में हो। योगी सदा योग के ध्यान में रहता है, शराबी सदा शराब के नशे में रहता है। यह ध्यान की शक्ति हम में से हर एक इंसान के अंदर छिपी है। गुरुदेव का कहना है, इस ध्यान रूपी अनमोल शक्ति का तुम सदुपयोग करो ताकि तुम भी इसी जन्म में पद निर्वाण की मंजिल को प्राप्त कर सको। इसके लिए सबसे पहली और मुख्य बात है कि जैसा इंसान ध्यान करता है वैसा ही वह बन, बनता चला जाता है। जैसा ध्यान वैसा इंसान। This is one of the great laws of spiritual life. आध्यात्मिक जीवन का यह मुख्य नियम है कि जिसका मैं ध्यान करता हूँ वैसा ही मैं बनने लगता हूँ। यदि मैं संसार का ध्यान करता हूँ तो मैं संसारी बनकर रह जाता हूँ। अगर मैं सारा दिन प्रभु का ध्यान करता हूँ तो धीरे-धीरे अभ्यास द्वारा मैं प्रभु की तरह बनता चला जाऊंगा। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, यदि आप अपने गुरु का ध्यान अधिक से अधिक करोगे तो एक दिन आप अपने गुरु की तरह ही बन जाओगे। फिर आपके देखने का नजरिया बदल जाएगा, आपके बोलने का अंदाज भी बदल जाएगा, आपका चाल चलन बदल जाएगा। आप अपने गुरुदेव की सूरत बनते चले जाओगे। याद रखो मेरे प्रियजनों, आप में से एक एक के भीतर प्रभु विराजमान हैं और यह मत भूलो कि भगवान के साथ साथ आपके अंदर शैतान भी बैठा है। अब यह आप पर निर्भर करता है कि आप अपने भीतर बैठे प्रभु की शक्ति को उजागर करते हैं या फिर शैतान की शक्ति। यदि आप शैतान की शक्ति को उजागर करेंगे तो शैतान बन जाएंगे।
इसलिए अपने विचारों पर ध्यान दो। देखो आपका ध्यान कहाँ और किन बातों में जा रहा है। गुरुदेव Sadhu Vaswani जी हमें बार बार यह कहानी सुनाते थे, the story of the great stone face. एक देश में किसी पहाड़ी की चोटी पर एक इंसान का मुखरा उभरा हुआ था। उस देश पर किसी अन्य देश के राजा ने दावा बोल दिया और देश को गुलाम बना दिया। उस देश के लोग पहाड़ी की चोटी पर उभरे मुखरे की ओर देखकर कहते थे, यह चेहरा हमें आज़ाद कराने वाले सैनिक का है। This is the face of our future liberator. यही आकर हमें इस देश के राजा से चंगुल से आज़ाद कराएगा। उसी देश का एक छोटा सा बालक हर रोज पाठशाला से लौटते हुए इस पहाड़ी पर चढ़ जाता था और कुछ समय तक वहां बैठकर उस चेहरे को बड़े ध्यान से देखता रहता था। वह कभी आंखें खोलकर तो कभी आंखें बंद करके इस सूरत का ध्यान करता था। अब देखो क्या होता है, धीरे धीरे इस बालक का चेहरा बदलने लगता है। Now he is no longer a little boy. He has entered into the years of his manhood. वह उम्र में बढ़ता है। अब बालक से वह एक नौजवान बन गया है। एक दिन लोग देखते हैं कि इसका चेहरा बिल्कुल पहाड़ी पर उभरे हुए चेहरे जैसा लग रहा है। वे वे कहते हैं कि यही हमारे देश को आज़ादी दिलाएगा। He is our liberator. He is our emancipator. He will set the nation free. अब यह नौजवान आज़ादी की हलचल शुरू करता है और पराये देश के लोगों को अपने देश से निकाल देता है। यही है ध्यान की शक्ति। मेरे प्रियजनों, कर ध्यान पाओ पद निर्वाण। थोड़े से शब्द हैं पर इन शब्दों का अर्थ बहुत गहरा है। मेरे प्रिय, तुम निर्वाण पद को पाना चाहते हो तो वो तुम्हें तब मिलेगा जब तुम कुछ समय ध्यान में बिताओगे, जब तुम ध्यान मार्ग अपनाओगे। आजकल मैं देखता हूँ कि लोग अपने काम में बहुत व्यस्त हैं। काम करना ज़रूरी है क्योंकि ये पृथ्वी कर्म भूमि है, पर याद रखो, work is not the goal of life.
काम काम जीवन का मकसद नहीं है। काम एक साधन है जिसके द्वारा अंतःकरण साफ होने लगता है। जो मैल हम अपने साथ लाए हैं वो साफ होने लगती है। जब हम अपना काम काज प्रभु के चरणों में अर्पण करते हैं, अपने कर्म के नतीजे के पीछे नहीं भागते, तब हमारा अंतर साफ होने लगता है। हमारा सबसे महत्वपूर्ण काम है ध्यान। इसलिए कुछ समय ध्यान अवश्य करें। कर ध्यान पाओ पद निर्वाण। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आइए इस बात पर विचार करें कि ध्यान क्या है। हम में से एक एक व्यक्ति के दिल में एक छोटी सी गुफा है। ऋषि उपनिषदों में इसे कहते हैं the cave of the heart. आपने पहाड़ों में गुफाएँ देखी होंगी, हमारे दिल में भी एक गुफा है। इस गुफा में ज्योति जलती रहती है, ज्योत मंडल की अविनाशी ज्योति। ये ज्योति अखंड ज्योति है, चौबीसों घंटे जलती रहती है, कभी भी बुझती नहीं। चाहे किसी ने कितने भी पाप किए हों, कितने भी विकारों से भरा जीवन गुजारा हो, फिर भी ये ज्योति बुझती नहीं। इस ज्योति में ही हम सब की उम्मीद है। इसलिए चाहे कोई व्यक्ति कितना ही पापी क्यों न हो, उस पर हंसना नहीं चाहिए। न जाने कब किसी भी पापी के भीतर ये ज्योति, ये ज्योति प्रकाशित हो जाए और फिर पापी संत बन जाए। संत में और हम सब में केवल यही अंतर है कि संत के जीवन में ये ज्योति प्रकाशित हो चुकी है और हमारे भीतर ये ज्योति अभी तक प्रकाशित नहीं हुई है। संत की आँखों से, उनके दैनिक जीवन के व्यवहार से ये ज्योति झलकती रहती है। मेरे प्रियजनों, हमारे दिल की गुफा में ज्योति जल रही है और ध्यान करने का मकसद है इस ज्योति के दर्शन करना। The purpose of meditation is this, that it may lead us to that light, the light that is shining in the cave of the heart. दिल की गुफा में जो ज्योति जल रही है, ध्यान द्वारा हम इस गुफा में जाकर ज्योति का दर्शन कर सकते हैं। ये ज्योति क्या है? ये ज्योति है एक बिंदु।
जब तक हमने इस ज्योति का दर्शन नहीं किया है, तब तक हमारा ध्यान सफल नहीं होता। मैं तो यह कहूँगा कि तब तक हमारा मानव जन्म सफल नहीं होता। ये मानव जन्म हमें इसलिए मिला है कि हम इस ज्योति से अपना संपर्क बनाएं। मानव जन्म का मकसद है कि हम इस ज्योति में जाकर निवास करें, वरना हमारा जन्म व्यर्थ हो गया। इस भीतर की यात्रा पर हमें कौन ले जा सकता है? इस भीतर की यात्रा की हमें कोई जानकारी नहीं है, पर गुरु हमें ले चलते हैं। गुरु सब जानते हैं। हम बड़ी बड़ी यात्राएं करते हैं, तीर्थ स्थानों पर जाते हैं, यहाँ जाते हैं, वहाँ जाते हैं, पर कभी इस भीतर की यात्रा के बारे में सोचा है? मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, इस शरीर को ऋषियों ने मंदिर कहा है। शरीरम ब्रह्म मंदिरम। ये शरीर ब्रह्म का मंदिर है जिसके भीतर स्वयं प्रभु विराजते हैं। इसके लिए हम कहाँ कहाँ भटकते फिरते हैं, गंगा किनारे जाते हैं, यमुना किनारे जाते हैं, हरिद्वार जाते हैं, ये सारे तीर्थ हमारे अंदर ही हैं। मुझे एक वृद्ध व्यक्ति मिला जो कांप रहा था, उसके हाथ में लाठी थी। वह मुझसे बोला, मैं आपसे आशीर्वाद लेने आया हूँ क्योंकि मैं जा रहा हूँ। मैंने उससे पूछा, इस उम्र में कहाँ जा रहे हैं? उसने कहा, मैं लक्ष्मण झूला देखने जा रहा हूँ। तब मैंने कहा, प्रिय, झूला तो तुम्हारे अंदर है, उस झूले में श्री राम, श्री लक्ष्मण, माता सीता झूल रहे हैं, आप कहाँ जा रहे हैं? उसके लिए केवल आपको भीतर झांकना है। मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज आप ये विचार अपने मन में उतार लें, हमारा शरीर एक मंदिर है। शरीरम ब्रह्म मंदिरम। इस शरीर को मंदिर समझकर उसकी देखभाल करें। एक एक मंदिर में जब आप जाएंगे, वह चाहे हिंदुओं का मंदिर हो या ईसाओं का चर्च हो, आप वहां दो बातें देखेंगे, एक ज्योति और दूसरा घंटा। बचपन में जब हम मंदिर जाते थे तो सीधे जाकर पहले मंदिर में घंटा बजाते थे, हमें कोई नहीं रोकता था। किंतु जब स्कूल में घंटा बजाते थे तो पियोन हम पर गुस्सा होता था। हाँ, तो मैं कह रहा था, हमारे शरीर रूपी मंदिर में घंटा बजता रहता है, ज्योति जलती रहती है। मेरे प्रियजनों, जब तक हमने इस घंटे की ध्वनि नहीं सुनी है, श्याम सुंदर की मधुर मुरली की धुन नहीं सुनी है, इस ज्योति का दर्शन नहीं किया है, अनहद का नाद नहीं सुना है, तब तक प्रभु हमारे लिए केवल एक शब्द है। सुनता नहीं धुन की खबर, अनहद का बाजा बाजता।
सुनता नहीं धुन की खबर, सुनता नहीं धुन की खबर, अनहद का बाजा बाजता। सुनता नहीं धुन की खबर, अनहद का बाजा बाजता, अनहद का बाजा बाजता।
God is to be experienced, God is to be realized, God is not merely to be talked about. हमें प्रभु को अनुभव करना है और प्रभु का अनुभव वही पा सकता है जो अनहद का नाद सुनता है और ज्योति का दीदार करता है। मेरे प्यारे भाई और बहनों, जब हमें गुरु मिलते हैं इस नश्वर संसार में जहाँ सब कुछ फानी है, ये सूरज जिसकी गर्मी हमें जीवन देती है वो फानी है, ये चांद तारे भी फानी हैं, पर एक बात फानी नहीं है, वो है गुरु और शिष्य का नाता। ये नाता सदा के लिए बना रहता है। इस नश्वर संसार में जब हमें ऐसा कोई संत मिलता है तो हमारा भाग्य जाग उठता है और वे हमें भीतर की यात्रा पर ले चलते हैं। वे हमें बताते हैं कि ध्यान क्या है। बिन सेवा मिले न ज्ञान, गुर सेवा कर धर तू ध्यान।
बिन सेवा मिले न ज्ञान, गुरु सेवा कर तू धर ध्यान।
बिन सेवा मिले ना ज्ञान, गुरु सेवा कर तू धर ध्यान।
गुरु सेवा परम पदार्थ ज्ञान, गुरु सेवा है तीर्थ स्नान।
गुरु सेवा परम पदार्थ ज्ञान, गुरु सेवा है तीर्थ स्नान।
गुरु सेवक की सेवा न्यारी, नूरी निमानी सद बलहारी।
गुरु सेवक की सेवा न्यारी, नूरी निमानी सद बलिहारी। नूरी निमानी सद बलिहारी, नूरी निमानी सद बलिहारी।
मेरे प्रियजनों, ध्यान है अपने भीतर जाना, ध्यान है दिल की गुफा में जाना, जहाँ ज्योति जल रही है और श्याम सुंदर की मधुर मुरली बज रही है, अनहद का बाजा बज रहा है, दिन और रात आठों पैर बज रहा है, पर हम इस संसार के शोरो गुल में इतने गुम रहते हैं कि हमें इस मधुर मुरली की आवाज़ सुनाई नहीं देती। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं चाहता हूँ कुछ समय निकाल कर आप ध्यान में ज़रूर बैठें, अपनी अंतर की गहराइयों में जाने की कोशिश करें, फिर एक दिन आप भी गुरु की कृपा से सुन पाओगे वो अनहद नाद, और हमें भी उस ज्योति का दर्शन होगा। हाँ, उस समय हमारी जो अवस्था होगी उसका वर्णन मैं कैसे करूं। गूंगे ने खाया गुड़ पर स्वाद का वर्णन कर न पाया। गूंगा केवल मुस्कुरा सकता है, जिसको दर्शन होता है वो कुछ बोल नहीं पाता, पर उसकी आंखों से नूर टपकता है। उसकी आंखों में झांक कर देखो, जो उसने देखा है आप भी देखने की कोशिश करो। अपना मानव जन्म सफल करो, सफल करो, सफल करो। ओम शांति शांति शांति।